आप सभी का इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत खाद एवं भोकता संदक्षन विभाग या काड़ियाले को किस परकार अपने रासन काड़ से संबंदित सूचना प्राप्त कर सकते हैं इसकी बारे में जानें जो इस एक दूसरे को शेयर अवस्त करेंगे तथा एक लाइक कर देंगे तो चलिए हम लोग जानेंगे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत रासन काड़ से संबंदित किस परकार सूचना मांग शकते हैं जिने फॉर्म होगा प्रपत्र को वह अपना फॉर्म में भग लेंगे तथा जिने फॉर्म नहीं है वो अपना साधा कागज पर इस तरह भी अपना अवेदन लिख कर सूचना मांग शकते हैं तो सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत सूचना प्राप्त करने है तो प्रपत्र को शेवा में लोग सूचना पता अधिकारी खाद देवम बोक्त संरक्षन विभाग या कारियाले अपने अपने जीला या राजी का नाम यहां लिख देंगे विशय सूचना के अधिकार 2005 के तहत आवेदन पत्र नाम अपना नाम लिखेंगे यहां अपना पूरा पता लिख देंगे पीन कोड़ बस्ति देंगे महोदय मुझे खादेवम विभाग या कारियाले द्वारा अपना नाम दे देंगे जीला या राजी का कार्ड संख्या होगा तो कार्ड संख्या दे देंगे दिया गया है या कार्ड रासन दुकान संख्या होता है उस संख्या का नाम दिखेंगे और किरासन तेल डीपो संख्या भी होता है उस संख् पीजे चाहा आए मैं निम्ढंकित जानकारी चाहता हूँ तो पहला क्या जानकारी चाहते हम लोग तो आपके रिकॉड के Santatiya को पर्तेक महां में जारी किये गए रासन और किरासन तेल का व्योरा दें पहला महना का नाम किश किश महने में हुआ है दूसरा जारी परती इस प्रकार आप लोग सूचना मांग सकते हैं दूसरा गोकता रासन दुकान वोकिरासन डीपो के खिलाब पाँच बरसों में या जितने भी बरसों में का मांग सकते हैं आप लोग मांग सकते हैं कितनी सिकायतें प्राप्थ हुई हैं सभी सिकायतों की सूची विबरन क साथ दें, पहला स्िकायत करने वाले का नाम, दूसरा सिकायत का शिप्त विबरंद, तीसरा सिकायत की ताड़ी, जौथा सिकायत पर की गई कारवाई का विबरंद, पांच Mississippi का नाम भुद उपता से रिच घातायों, किसी भी सूचना देने के लिए आपको 10 रुपे का सुल्क देना परता है या जो पीपियल कार्ड धारी है उन्हें ने सुल्क सूचना दी जाएगी तो सुल्क में दे देंगे मैं आवेदन सुल्क 10 रुपे का पोस्टल ओरर चेक या डिमांड राट या नंज डिस्ट संख्या दे देंगे या मैं बीपियल कार्ड धारक हूं इसलिए सुल्क से मुक्त हूं मेरा कार्ड संख्या इतना है जो पीपियल धारी है उन्हें का चाया परती और रासन कार्ड संख्या देना होगा दे देंगे अपना स्थाक्षर पूरा पता यहां लिख देंगे कार्ड में हो रहे गड़बड़ी या धानली की भी शिकायत कर सकते हैं जाए